Hi friends, tophitonadvocate.com। दोस्तों आपके लिए मैंने एक वेबसाइट लॉन्च की है जिसका नाम है tophitonadvocate.com। बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बता दूं, गूगल में जैसे ही आप लिखोगे टॉप हिट ऑन, ये नीचे दिखाने लगेगा tophitonadvocate.com। आप इसे सेलेक्ट कर लोगे दोस्तों, और इसके बाद ये जो वेबसाइट है, मैं बता दूं आपकी डिमांड पे ये वेबसाइट मैं लॉन्च कर रहा हूं, क्योंकि बहुत लोगों ने ये बोला है कि सर इस किसी भी केस के draft को आप अवेलेबल करा दो। तो मैंने डीवी केसेस और अपील, criminal civil अपील, छोटी-छोटी एप्लीकेशंस हैं, पिटीशंस हैं, सारी draft इसमें अवेलेबल कराई हैं दोस्तों। जब आप इसे देखोगे, application under order 7 rule 9, मैं स्क्रीन को शूट कर रहा हूं, आप देख सकते हो। आप पटिशन सूट की कॉपी इसके साथ है, ओरिजिनल कंप्लेंट है, आप कुछ भी चेक करोगे सारी चीज़ें अवेलेबल कराई गई हैं। ओरिजिनल Drafts अवेलेबल कराने की कोशिश की गई है, कुछ नाम चेंज कर दिए गए हैं, कुछ जो छोटी-छोटी डिटेल, पर्सनल डिटेल्स हैं उनको केवल मॉडिफाई किया गया है। एविडेंस एफिडेविट, डीवी केस में कैसे एविडेंस एफिडेविट फाइल करते हैं, आप देखो ये आर्टिकल एविडेंस एफिडेविट आपको शो करेगा। जब आप इसे ओपन करते हो तो इस केस में कैसे एविडेंस एफिडेविट देते हैं डोमेस्टिक वायलेंस के केस में, आप देख सकते हो। ये सारे आर्टिकल्स हैं, मैं बता दूं बहुत इंपॉर्टेंट वेबसाइट है उनके लिए जो कोर्ट केस की प्रक्रिया से जुड़े हैं एज ए एडवोकेट या क्लाइंट जो अपने केस को फाइट कर रहे हैं, उनके लिए ये वेबसाइट बहुत हेल्पफुल है दोस्तों। बहुत सी ऐसी आर्टिकल्स भी हैं जैसे original application under section 145(2), इस तरीके की ओरिजिनल एप्लीकेशंस हैं। काफ़ी शेयर लिए जा रहे हैं, 24 शेयर्स आप देखोगे इस वेबसाइट्स पे, और टोटल वेबसाइट्स विजिट भी आप चेक कर सकते हो कि इस वेबसाइट्स पे कितने लोगों ने विजिट किया हुआ है। तो 1,49,306 लोगों ने अब तक इसे विजिट किया है दोस्तों। और आप देख सकते हो गूगल के एड्स भी आ रहे हैं, ये मोनेटाइज कर दिया गया है गूगल द्वारा। सो मैं उस पर एक अलग वीडियो बनाऊंगा और मैं आशा करता हूं आप मेरे इस वेबसाइट को विजिट करेंगे। Original bail application, original appeal, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। कुछ लोग म्यूचुअल डिवोर्स के draft को जानना चाहते हैं, उसे पढ़ना चाहते हैं, वो भी अवेलेबल है दोस्तों। आप इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हो और बहुत सी जानकारी आपको मिलेगी। अगले एपिसोड में मैं फिर नई वीडियो लेकर आऊँगा। Bye bye.